हेलो दोस्तों स्वागात है आप सबका फिर से एक नए वडियो में दोस्तों आज की वडियो में हम आपको बाजु कटिंग करना सिखाएंगे और ये हमारा स्ब्सक्राइब this last part है इससे पहले के part आपने नहीं देखे तो हमार सेले में पर देखने ना हमने फ्रांड और बेक के पार्टू पार्ट विडियो बनाए है इसमें दोस्तों हम बाजू कटिन करना सिखाएंगे इस तरह से हमने कप्रे को डबल फोल्ड करके बिचा लिया है और अच्छी तरह से इसको दोस्तों हमें एड़िस्ट कर लेना है सबसे पहले हमें यहाँ से सीधा मार्क लगा लेना है ताकि हमारी ड्रोइंग एकदम सीधी हो अब दोस्तों यहाँ से हमें बाजू की लंबाई प्लस हाप इंस मार्जिन रखना है और मार्क लगा देना है इस तरह से हाप इंसरेड कर लेना है दोस्तों बाजू की लंबाई में से हम वहीं मार्क हम उ रख सकते हैं और यहां से करीब हम 6 एर इंच में 2 सूद कम पे मार्क लगाएंगे और यहां से हमें 8 इंच रखना है अगर बगल हमने 8 इंच रखी है तो और हमने बगल 8 इंच रखी है तो यहां पे हमें 8 इंच पे लगाना है अब दोस्तों इस तरह से हमें इसको सिधा कर लेना है स्केल की मदद से दोस्तों ना समझाए तो कमेंट करने हैं न हम दूसरी वीडियो बना देंगे यहां से हमें बाजू की फिटिंग का हाप कर लेना है और थोड़ा मार्जिनेर कर लेना है इस तरह से और इस वाले मार्क से हमें मिला लेना है और यहां गोलाई दे देनी है दोस्तों यह हमारी ड्रोइंग हो चुकी है दोस्तों अब इसको मार्क के से काट लेंगे यहां से हमें बिल्कुल गोलाई देनी है इस तरह से और यहाँ पर हमें मार्क के साथ से कटिंग कर लेना है इस तरह से कुछ हमारा सेप आएगा दोस्तों बाजू का अगर आपको फुल सर्ट की कटिंग देखनी है तो भी आप देख सकते हैं और पार्ट टू पार्ट आपको देखनी है तो भी आपको हमारे सेप पर वीडियो मिल जाएगी अब दोस्तों हमें इसमें यहाँ पर सेंटर कट लगा देना है यहाँ से हमारा बाजू में फॉल होगा इस तरह से और एक कट यहाँ लगा देंगे हैं और इदर से एक तरफ हमें गड़ा दे देना है जो कि हमारा फ्रण की तरफ आएगा और निशे की तरफ से भी हमें थोड़ा थोड़ा कप्ला काट लेना है राउंड देते हुए यह दोस्तों हमारी बाजू की गटिंग हो शुकी है आयोप दोस्तों आपको विलियो प्रसंद आया होगा ठेंक्स पर वसिंग इस विलियो